नमस्ते, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mycospor Cream के बारे में। ये क्रीम क्या है, ये किस काम आता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदा मिलता है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो अगर आप इन सभी जानकारियों को अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Mycospor Cream एक तरह की antifungal दवाई है जो कि fungal skin infection जैसे कि ringworm, athlete's foot, nappy rash, sweat rash और vaginal thrush के इलाज में काम आती है और आपकी बीमारी को जल्दी ठीक करती है। ये क्रीम fungal cells membrane को ख़त्म करके आपके ट्रीटमेंट में हेल्प करती है। आपको यह क्रीम तब तक यूज़ करनी चाहिए जब तक आपको प्रेस्क्राइब की गई है, चाहे आपकी बीमारी के सिम्टम्स चले गए हों फिर भी, क्योंकि इससे आपको दोबारा इन्फेक्शन होने का खतरा नहीं होगा। इस क्रीम को सही तरह से यूज़ करने से आपको दर्द और इचिंग से राहत मिलेगी। अब बात करते हैं इसे किस तरह यूज़ करना चाहिए। यह क्रीम सिर्फ बाहरी यूज़ के लिए है। इसे अफेक्ट एरिया पर लगाने से पहले ध्यान रखें कि आपकी स्किन ड्राई और क्लीन होनी चाहिए। इसे ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ ना करें क्योंकि ऐसा करने से आपको साइड इफ़ेक्ट का खतरा हो सकता है। इसे यूज़ करने से पहले और यूज़ करने के बाद अपने हाथों को अच्छी तरह से धोना ना भूलें, क्योंकि अगर आप इसे यूज़ करने के बाद अपना हाथ नहीं धोएंगे तो आपका इन्फेक्शन पूरी बॉडी में फैल सकता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। इस क्रीम से खुजली, जलन, ड्राइनेस और स्किन रैश हो सकता है। अगर ये साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा टाइम के लिए आपको परेशान करें तो इसके बारे में डॉक्टर से सलाह लें। इसे यूज़ करने से कई लोगों को अलग-अलग तरह के एलर्जी रिएक्शन होते हैं, जैसे कि रैशेस होना, गले, फेस और होठों पर सूजन होना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, चक्कर आना और जी मचलना। अगर आपको भी ये साइड इफ़ेक्ट होता है तो आप जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से बात करें। अगर आपको इस टाइप की दवाइयों से एलर्जी है तो आप इसे यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें ताकि आपके ट्रीटमेंट में कोई दिक्कत ना आए। इसके साथ ही अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो इस क्रीम को अपने डॉक्टर से पूछने के बाद ही यूज़ करें। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। इस क्रीम की 30 ग्राम की एक ट्यूब आपको दो सौ पच्चीस रुपये से लेकर दो सौ अस्सी रुपये तक मिल जाएगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.